गाईस आप सभीका स्वागते जिटीए 5 के एक ओर गेमपले में आज मैंने अच्छानक से एक नई दुनिया खोज निकाला जिसके बारे में कहा जाता है की जो भी वहाँ पर गया वो कभी जिंदा नहीं लोट पाया पर गया पर गया आप लोग देखना मैं वहाँ से जिंदा नहीं जा सकता मेरको नाओ चाहिए ये वाली तो खराब है मेरको नाचा कर भी पानी के अंदर कूदना होगा ओके तो गाईस मैं नाओ तक पहुँच गया बस अब इसको चला कर रहस्या मैं दुनिया तक पहुँच नए पर गयाईस वहाँ पहुँचने से पेले आप लोग अजीब जगह पर आ गया देखो इस जगह को कितनी भयानक लग रही है यहाँ तो दूर दूर तक कोई भी नजर नहीं आ रहा मेरको लगता है ये जगह पूरी तरह से विरान है ओ माई गोड ये अचानक से सामने से यूएफो कहां से आ गया गया गैस इसके अंदर तो हो सक जारे एसे तो मैं मारा जाऊंगा क्योंना गैस पतर के पीछे चुप जाऊं साइदू उनको पता ना चले पर वो तो यहाँ भी आ गये गैस बाल बाल बच गया अभी तो उनका शिकार हो जाता पर गैस मेरको पता चल गया कि लोग यहाँ से जिंदा क्यों नहीं लोटते क् जारे देगर भी कोई आता है तो इन राक्सस का शिकार हो जाता है मैं इंको मानना तो चाहता हूं पर गैस मान नहीं पारा क्योंकि वो वापस यह जिंदा हो जाते है धेखो कितना करीब आ गये क्योंना इंक अपर गों फेक दूं साइद उसे तो इंकी रफ्तार कम हो जाए और मेरे को भागने का मोका मिल जाए क्योंना गाई सामने की तरफ पहाडों के उपपर चड़ जाऊं हो सकता है वो राक्सस पहाड पर ना चड़ पाए अरे वा मेरा आइडिया काम कर गया हो सभी तो नीचे रह गये क्योंना गाईस पेदल चल कर में और उचाई पर चला जाऊं ओ भाई साब सामने तो एक गाउन अजर आ रहा है हो सकता है वहाँ पर मेरे को कोई इंसान मिल जाए फिर मैं उससे मदद मांग लूंगा ओके तो गाईस आप देख सकते हो मैं पेरासूट के मदद से गाउ पहुँच गया पर वो कमी ने तो पेदल भाग कर देखो मेरे तक आ गए मेरे को गाईस यहां से भी भागना होगा क्योंना सामने घर में जाकर मैं उसके अंदर छुप जाऊं पर गाईस यह दर्वाजा तो खुली नहीं रा और वो सभी राकसस भी आ गए क्योंना वापस से भाग कर मैं उचाई पर चड़ जाऊं मेरे को एक बात तो समझा गई कि उचाई मेरे को बचा सकती है क्योंकि यह सभी राकसस उचाई पर चड़ नहीं सकते पर गाईस मेरे को दूर वाँ पर एक बाईक नजर आ रही है इसकी मदसे मैं दूर भाग सकता हूं मेरे को गाईस जल्दी करना होगा क्योंकि वो सभी राकसस तो काफी पास में आ गए चलो सडक पर चलते पर गाईस काफी धूप की वज़े से में काफी ज़्यादा ठक गए और सच बताऊं तो मेरे को प्यास भूक लग रही है अरे वाँ सामने तो देखो एक और गाउन नजर आ रहा है मेरी बाईक तो फिसल गई और गाईस उसकी वज़े से में गिर गए मेरे को लगता है सामने रेश्टोरेंटे पर गाईस इसके अंदर तो कोई भी नजर नहीं आ रहा हो सकता है उन सबी को वो राकसस खा गए हो क्योना गाईस उनका खाना खाकर घूर प्यास मिटाई जाए इतने में तो मेरा पेट नहीं भरा पर मैं काफी सारा खाना ले आया क्योना गाईस सबी को खाकर मैं अपना पेट भर लूँ तभी अच्छा मेसूस होगा कोकि तो मैंने सारा सफाया कर दिया बस बर्गर और कोल्ड कोफी को छोड़ कर चलो गाईस अभी याँचे निकलते देखो सामने मेरी बाइक पड़ी पर आखिर में जाऊं का क्योंकि गाईस काफी समय बितने के बाद भी एक भी इंसान नजन नहीं आया पर मैं हान नहीं मानने वाला उनको खोज करी रहूंगा ओ माई गोड ये राकसस तो कितना बड़ा है कई वो मेरे को निगलना जाए गाईस उसने तो लाक मार कर मेरे को साडक से दूर फेक दिया मैं तो गाईस उसके सामने चिटी के बराबर लग रहूं वो तो अपनी पावर काम में लेकर मेरे को आसानी से मार देगा क्योंना गाईस वापस भाग कर बाईक के पास पहुँच जाओं वो बाईक तो सामने पड़िये अब मेरा काम बन जाएगा उसके अंदर से तो पेटरोल निकल रहा है ओ माई गोड पेटरोल ने तो आग पकड़ ली क्योंना गाईस दूर भाग कर मैं उसके धमाके से बच जाओं लेकिन वो राकसस तो बाईक के काफी करीब आ गया और गाईस बाईक में तो धमाका हो गया कई हो मेरे उपपर ना गिर जाए चलो बाल-बाल बच गया लेकिन धमाके की वज़े से उस राकसस का काम तमाम हो गया धेको गाईस इसकी आँखे अभी तक खुली हुई है अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगाओ और चातियो मैं इसे इस आंदर वीडियोस बनाता रहूं तो वीडियो को लाइक करकर चैनल को सब्सक्रेब कर लेना